तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं एडिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म करके आ रहा है। अगर आपका व्यापम में किसी भी तरह का कोई त्रुटि हुआ है तो आप अपने नाम के अलावा चाहें तो मोबाइल नंबर को भी आप चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मेरा जो केस है इस स्थिति में जो है आप देखिए मेरे जितने भी मेरा जितने भी फील्ड जो फिलअप हुआ है वो सभी यहाँ पे एडिट के मूड में है, आप देख सकते हैं। मैं इसमें जो है किसी भी तरह का कोई भी आप टाइमिंग भी देख सकते हैं दोस्तों। अभी जो है रात के नौ बजकर सत्ताईस मिनट हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं। आज की जो डेट है उसको भी देख सकते हैं। तो देखिए इसमें मैं किसी भी तरह का कोई भी फेक वीडियो वगैरह नहीं है। कई लोग जो बोलते हैं कि ये फेक वीडियो है, अभी जो है व्यापम में किसी भी तरह की कोई करेक्शन नहीं चल रहा है, ऐसे करके बोलते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपका नाम आज पर आधार करके दिया हुआ है और आपको जो है आधार वेरीफाइड करना पड़ेगा फिर से अगर आप किसी भी तरह का कोई एडिटिंग वगैरह करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे चलिए दोस्तों हम सबसे पहले अपनी जो होम है उसमें आ जाते हैं। होम में आने के बाद देखिए इस तरीके से आप देख सकते हैं मेरा जो आधार वेरीफाइड प्रोफाइल है, मेरा आधार कार्ड जो है पहले से व्यापम से लिंक हो चुका है। अगर आप ये जो आधार वेरीफाइड प्रोफाइल को डिलीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। अगर आपके पास जो है बहुत सारे प्रोफाइल बना हुआ है और, और उसको आप मर्ज करना चाहते हैं तो यहाँ पे मर्ज भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ से आप अपना मोबाइल नंबर भी अपडेट कर सकते हैं या बदल सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप जाके देख सकते हैं। आधार वेरीफाइड प्रोफाइल का भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आधार लिंक को कैसे डिलीट करें इसका भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है और मर्ज प्रोफाइल का भी लिंक जो है डिलीट में दिया हुआ है। तो आपको ये सभी वीडियो जो है मिल जाएगा दोस्तों। तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए खास होने वाला है दोस्तों। तो सबसे पहले तो आपको अपना जो व्यापम प्रोफाइल है उसको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद चलिए दोस्तों आप इसको किस तरीके से एडिट कर पाएंगे। अगर आपके में जो है आधार वेरीफाइड प्रोफाइल है तभी ये जो है एडिट का ऑप्शन जो है संभव है दोस्तों, या इससे पहले जो है अगर आप देखेंगे जिनका व्यापम प्रोफाइल वेरीफाइड नहीं है उनके में जो है आपको ये लिंक वाली ऑप्शन या एडिट वाली ऑप्शन नहीं मिलेगा। चलिए मैं आपको दिखाने वाला हूँ। यहाँ से लॉग आउट कर लिया। लॉग आउट करने के बाद चलिए एक मेरा फ्रेंड है, तो यहाँ पे देखिए मैंने अपना एक फ्रेंड का जो है प्रोफाइल को लॉगिन किया हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका जो है आधार लिंक नहीं हुआ है और इनकी कहीं हम प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पे देखिए प्रिंट प्रोफाइल आ रहा है, एडिट प्रोफाइल नहीं आ रहा है। तो हो सकता है कि आपका भी ऐसे ही जो है प्रिंट प्रोफाइल आ रहा हो, एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन नहीं आ रहा हो। तो इसके लिए जो है आपको क्या करना है, बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट आपको क्या करना है, अपना आधार और व्यापम प्रोफाइल को आपस में लिंक करना है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों इसको मैं लॉग आउट कर लेता हूँ और अपनी वाली जो आईडी है उसको मैं तो मैं यहाँ पे अपनी वाली आईडी को जो है लॉगिन कर लेता हूँ। इस तरीके से आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो है आधार वेरीफाइड प्रोफाइल करके दिया हुआ है, De-link दिया हुआ है। इन सभी का वीडियो जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है या लास्ट में आपको ये देखने को मिल जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर प्रोफाइल में क्लिक करते हैं।
तो जैसे ही हम प्रोफाइल में क्लिक करेंगे, देखिए दोस्तों एडिट रजिस्ट्रेशन करके आ रहा है मेरे वाले केस में, और यहाँ पे देखिए प्रिंट प्रोफाइल। तो चलिए यहाँ से हम एडिट रजिस्ट्रेशन में जैसे ही क्लिक करेंगे तो काफ़ी सारे दोस्त लोग जो है मुझको कमेंट किए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से कि हमको सिग्नेचर चेंज करना है, फ़ोटो चेंज करना है, कोई बोलता है कि हमको ईमेल आईडी चेंज करना है, कोई बोलता है कि मेरे एस टी एस सी जो कैटेगरीज है उसमें प्रॉब्लम हो गया है, कोई डेट ऑफ बर्थ में प्रॉब्लम करके मुझको कमेंट किया हुआ है, कोई माता या पिता के नाम में, कोई मेल फीमेल जेंडर में, आप किसी भी तरह के हों इसमें करेक्शन कर सकते हैं। आप अपने नाम के अलावा चाहे तो मोबाइल नंबर में भी करेक्शन कर सकते हैं, बट यहाँ से मोबाइल नंबर में करेक्शन नहीं होगा। वहाँ पे आप देखे होंगे मोबाइल नंबर अपडेट करके दिया हुआ है। तो देखिए यहाँ से मैं जो है क्या कर रहा हूँ, ये जो फ़ोटो है और आपकी जो सिग्नेचर है ये भी आपका अपडेट नहीं होने वाला दोस्तों। तो आप जो है फ़ोटो सिग्नेचर के अलावा और अपने जो नाम दिया हुआ है और मोबाइल नंबर, तो मोबाइल नंबर तो वहाँ से हो जाएगा, बट अपने नाम को आप जो है करेक्शन इसमें नहीं कर पाएंगे। इससे पहले जो है आप पहले जो है आप अपने मोबाइल नंबर के अलावा सभी चीज़ों में जो है करेक्शन कर पाते थे। तो यहाँ पे चलिए दोस्तों, आपको किसी भी तरह की कोई भी करेक्शन अगर करना है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कर सकते हैं दोस्तों। ये कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, ये सक्सेसफुली जो है आपका हो जाएगा। और यहाँ पे एक चीज़ और मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ये जो है आपको अपना आधार नंबर और यहाँ पे वेरीफाइड your name आधार करके दिया हुआ है, तो आपको जो है फिंगरप्रिंट की आवश्यकता होने वाला है। तो देखिए दोस्तों, जितने भी फ्रेंड्स लोग हैं, जितने भी व्यूवर्स लोग हैं, वो सभी जो है जितना जल्दी हो सके जो है अपना करेक्शन जो है करा लीजिए। व्यापम जो है कब बंद कर दे इसका जो है कोई भरोसा नहीं है दोस्तों। अगर आपको अपना मोबाइल नंबर भी अपडेट कराना है तो आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ से अपडेट करा सकते हैं। यहाँ पे आपकी प्राइमरी प्रोफाइल दिया हुआ है और यहाँ पे सेंड ओटीपी में करना, फिर यहाँ पे ओटीपी दर्ज करना और फिर क्या करना, वेरीफाइड ओटीपी में क्लिक करना, फिर न्यू नंबर दर्ज करना है, ओटीपी सेंड करना है, फिर वेरीफाइड करना है, फिर आपका जो ये मोबाइल नंबर है वो भी अपडेट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं दोस्तों आपकी जो करेक्शन वाली प्रॉब्लम का सोल्यूशन है वो हो गया है। अगर आपको और भी किसी भी तरह की कोई भी क्वेश्चन है, अगर आपके मन में डाउट्स हैं दोस्तों, तो आप हमसे जो है कमेंट में पूछ सकते हैं। हंड्रेड परसेंट श्योर है कि मैं आपके कमेंट का जो है जवाब देने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल में नए हैं दोस्तों तो प्लीज़ आप जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इतने मेहनत से आप लोगों के लिए वीडियो बनाते हैं दोस्तों, और आप लोग जो है बिना सब्सक्राइब किए जो है चले जाते हैं तो हमें भी अच्छा नहीं लगता। तो thank you दोस्तों, ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल में बने रहें।